हेलो एवरीवन, आज एक हमें एसर का पावर सप्लाई रिपेयर करना है, ठीक है। ये चार्जिंग एडाप्टर है हमारा एसर पिन के लिए, ठीक है। तो आज इसे हमें रिपेयर करना है। तो ये क्या है, 19 वोल्ट 2.1 एम्पियर छोटा एडाप्टर है, ओके, 45 वाट के जैसा। तो ये डेड है, कस्टमर ने बोला है डेड है। ये हमारा एक लोकल कंप्यूटर शॉप से आया है हमारे पास, ठीक है। तो हमने पहले देखेंगे इधर पे कोई भी हमारा वायर टूटा कि नहीं, ठीक है। इसे कंफर्म करने का आपको एक मैं इजी एक टेक्निक बता देता हूँ, ठीक है, जिससे आप कंफर्म कर सकते हो आपका वायर ओके है कि नहीं, ठीक है। देखो ये जो आपका माइनस प्लस है ये घूम के इधर पे कनेक्ट हो रहा है चार्जर में, ठीक है। अगर मैं इधर पे डायोड मोड पे अगर इधर पे लगा के हमें कोई भी रीडिंग मिलता है, इसका मतलब ये वायर इधर पे कनेक्ट है, मिडिल में ब्रोकन नहीं है। अगर ब्रोकन होगा उसके वजह से नो पावर है तो हमें इधर पे कोई भी रीडिंग नहीं आएगा। हम लोग प्लस माइनस को स्वाइप करके देखेंगे, ठीक है। तो देखो मैं क्या करता हूँ, पहले माइनस पे माइनस रख रहा हूँ, फॉरवर्ड बायस। देखो आया रीडिंग, ये कैपेसिटर चार्ज हो रहा है आउटपुट का, देखो चला गया। अभी इसे माइनस पे रखते हैं, इसे प्लस पे रखते हैं, फिर से नेगेटिव में ये आया वैल्यू, ठीक है। सो आपका चार्जर का केबल तो टूटा नहीं है, ये हम लोग कंफर्म हो गए, ठीक है। तो इसे हम लोग थोड़ा सा ओपन करते हैं। ओके, पहले हम लोग देखते हैं इसका पावर देके इसका क्या हालत है, ठीक है, because मैंने देखा नहीं, जस्ट मैंने रिसीव किया ये। तो पहले हम लोग चेक करेंगे ये ओके है कि नहीं। AC 700 पे रख रहा हूँ, 750, ओके, पूरा 230 वोल्ट आ रहा है प्रॉपर। अभी चलो इधर पे लगाते हैं, डेडी है इसलिए आया है, नहीं तो नहीं आता, ठीक है। बट फिर भी हम लोग कंफर्म तो करेंगे। ये पावर ऑन कर दिया मैंने, ठीक है, देखते हैं कुछ भी वोल्टेज नहीं है, ठीक है, वोल्टेज पूरा जीरो। तो क्यों है ऐसा, यही हमारा क्वेश्चन है। तो हम लोग याद रखेंगे, हम लोग पावर दिए हैं, सो अगर फ्यूज़ वगैरह ओपन नहीं होगा तो इसका जो प्राइमरी कैपेसिटर है उधर पे चार्ज है, ठीक है। तो हमें बहुत सावधानी से उस चार्ज को पहले डिस्चार्ज करना होगा, उसके बाद हम लोग आगे जाएंगे। तो इधर पे मैं इंजेक्शन में थोड़ा सा, अरे ये गया मेरा, ये पूरा हो गया, इसका खेल खत्म। ओके, एक सेकंड में रुक जाओ, देख लेता हूँ इधर पे और मेरा अच्छा वाला कोई सीरीज मिल जाता है तो।
ये अच्छा है, ठीक है। थोड़ा सा इसे क्लियर कर लेते हैं, ठीक है। ये ओके ही है, मैंने इसमें WD-40 रखा था। एनीवे, तो हम लोग हल्के हाथों से इधर पे इस गैप पे इंजेक्ट करेंगे, ठीक है। आप लोग को पता है मैं कैसे इसे ओपन करता हूँ एवरी टाइम, सेम मेथड से हम लोग ओपन करेंगे, ठीक है। तो हमारा जो पेट्रोल है इसमें जो सब्सटेंस रहता है वो ग्लू को इजीली ख़त्म कर देता है, ठीक है। आपको कुछ भी नहीं करना है, जस्ट इस जो गैप है इसमें आप थोड़ा थोड़ा इंजेक्ट करते जाओ, ओके। कोई भी पावर सप्लाई हो आपके पास, आप इस मेथड से ओपन कर सकते हो। इसके वजह से आपका जो कैबिनेट है वो अच्छा रह जाएगा, ठीक है। ज़्यादा नहीं देना है और ज़्यादा टाइम तक ही इसे नहीं छोड़ना है, नहीं तो ये पूरा जो प्लास्टिक है वो ख़राब हो जाएगा, ठीक है। देखा, मैंने देते ही मैंने इधर पे प्रेशर देना चालू कर दिया because ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। ओपन हो जाएगा, थोड़ा थोड़ा देते रहते हैं, देखते हैं हम लोग इस चार्जर को रिपेयर कर सकते हैं कि नहीं, क्या प्रॉब्लम है मालूम नहीं, बट याद रखना है प्राइमरी में चार्ज होगा, ओके। अगर आपका प्राइमरी ओके है तो। अभी तक ये खुला नहीं, तो मैं थोड़ा सा इधर पे थोड़ा सा एक प्राइम टूल इंजेक्ट करेंगे तो अच्छा होगा, बट इधर पे प्राइम टूल कुछ दिख नहीं रहा है मेरा सेटअप पे, किधर गया मालूम नहीं। चलो एक ब्लेड इंजेक्ट करते हैं, ओके। सर्जिकल जो ब्लेड होता है ऐसा, ठीक है। थोड़ा सा प्रेशर देते हैं, थोड़ा ग्लू टाइट है, कोई बात नहीं, ओपन होगा। मैं जस्ट वो जो गैपिंग है उसमें ही थोड़ा सा प्रेशर अप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है, because ये थोड़ा ज़्यादा ही टाइट है, नॉर्मली ओपन हो जाता है, ये भी होगा, ज़रूर होगा, बट थोड़ा टाइट है ये, ओके। नॉर्मल जो भी आपके पास आता है नॉर्मली उससे थोड़ा सा टाइट है। ये अच्छा वाला पावर सप्लाई है, ठीक है। ये जो ब्रांड है अच्छा है, जो भी आपका प्रीमियम पावर सप्लाई दिखेगा उसमें ये ब्रांड यूज़ होता है।
खुल जा भाई। हाँ, ओपन होने का इधर पे जगह मिल गया मुझे, ओपन हो रहा है, ठीक है। थोड़ा टाइम लग गया इसे ओपन होने में, थोड़ा ये टाइट था इसका ग्लू, बट ओपन ज़रूर होगा। ओके, देख सकते हो ये ओपन हो गया इजीली। मैं थोड़ा सा इसका ग्लू को मैं सुखा लूँगा। ओके, देख सकते हो प्राइमरी जो कैपेसिटर है पूरा ब्लास्ट हो चुका है, ठीक है। ओके, मैं ध्यान से इसे ओपन करता हूँ, कनेक्टर अलग है। याद रखेंगे पावर है बोर्ड में, ठीक है। कैपेसिटर जितना भी ख़राब है वो होल्ड कर सकता है पावर को, ठीक है। तो थोड़ा सावधानी से हम लोग इसे ओपन कर लेते हैं। हीट सिंक वगैरह टच करने की ज़रूरत नहीं। आई भाई, इधर पे तो बहुत बड़ा एक ब्लास्ट हो गया, बिग ब्लास्ट हुआ है इधर पे। ओके, तो मैंने सोचा सिंपल केस होगा, बट नहीं है, एकदम भी सिंपल नहीं है। तो पावर अंदर नहीं गया है, इधर से पूरा ब्रेक्ड है। सो हम लोग देखेंगे, ठीक है। इसमें कुछ वाटर की जैसा कुछ ना अंदर में है, वो मेरा पेट्रोल तो नहीं है भाई, पेट्रोल होता तो ये डिसअपियर हो जाता, ठीक है। वाटर के जैसा ना कुछ मॉलिक्यूल्स दिख रहा है, मॉइस्चर वगैरह गया होगा। ओके, ये जो कैपेसिटर ब्लास्ट किया ना, उसका इलेक्ट्रोलाइट जो इसका अंदर इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर होता है ना, वो इलेक्ट्रोलाइट है वो, ठीक है, वो पूरा मदरबोर्ड में स्प्रेड कर गया। हालात देख सकते हो कितना बुरा है। ओके, मैं थोड़ा सा आपको अभी क्लोज पे लेके फोकस कर लेता हूँ। तो हालात देख सकते हो, राइट, बहुत ख़राब है। इलेक्ट्रोलाइटिक पूरा मटेरियल पूरा मदरबोर्ड में स्प्रेड हो चुका है, ठीक है। तो ये बहुत ही ख़राब बात है, ये रिपेयर होना इसका पॉसिबिलिटी कम है, बट ठीक है, हम लोग ट्राई करेंगे इसे देखने का क्या हुआ है इसमें, थोड़ा सा आइडिया लगाते हैं, अगर हम कुछ कर सकते हैं तो कर देंगे, ठीक है। सब तो हमारे बस का बात नहीं है, ठीक है, बट हम ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। इधर पे क्या प्रॉब्लम आया है उसे फिगर आउट करते हैं। सॉल्यूशन नहीं होगा तो भी चलेगा, बट प्रॉब्लम क्या है, कैसा ये ब्लास्ट क्यों हुआ, इसे अगर हम थोड़ा फिगर आउट कर सकते हैं तो अच्छा होगा। ख़राब कंडीशन है एक्चुअली, पूरा इलेक्ट्रोलाइट जो मटेरियल था इसका, ये पूरा चला गया, पूरा मदरबोर्ड में स्प्रेड कर गया। इसका जो कस्टमर है उन्होंने ज़रूर इसका जो पावर सप्लाई है इसमें हिसिंग का नॉइज़, हिसिंग नॉइज़ बोला जाता है, ठीक है, एक कैसे मैं बताऊं, एक हल्का सा नॉइज़ आता है स्विचिंग वगैरह का, कैपेसिटर अगर ख़राब होता है एक हिसिंग नॉइज़ आता है, ठीक है। तो वो हिसिंग नॉइज़ को कस्टमर ने मिस कर दिया। अगर वो पहले ही इसे लेके आ जाता तो ऐसा नहीं होता। तो क्या हुआ, इलेक्ट्रोलाइट जो था मटेरियल वो बोर्ड को अंदर से ना शॉर्ट कर दिया, ओके। इसके वजह से वो इलेक्ट्रोलाइट में बहुत केमिकल जो है वो केमिकल बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। तो ये ट्रैक वगैरह जो आप देख सकते हो इधर पे जो भी ट्रैक का हालत हुआ है वो उसके वजह से ही हुआ है। जो इलेक्ट्रोलाइट है वो पूरा ट्रैक को खा गया, ठीक है। चलो देखते हैं, आगे जाते हैं। तो इधर पे हमारा मॉसफेट है, तो मैं पहले जो इधर पे चेक करूँगा वो है मॉसफेट, ओके। Because MOSFET अगर ख़त्म है तो ड्राइवर ख़त्म है, ड्राइवर नहीं है तो बोर्ड नहीं बनेगा, ठीक है। तो इधर से ही हम लोग बता सकते हैं ये बोर्ड बनने का चांस है कि नहीं। हाँ देखो, मॉसफेट हमारा शॉर्ट नहीं है तो बोर्ड बनने का 99% चांस हो गया अभी, ठीक है। 90% तो पकड़ के ही चलो, ठीक है, 90% चांस है बोर्ड बन सकता है। तो ये गुड न्यूज़ है। अगर मॉसफेट ख़त्म है तो आपका ड्राइवर ख़त्म हो जाएगा। तो अभी आपको क्या करना होता, अभी देखना होता भाई आपका ड्राइवर क्या है, इसमें मिलेगा। इधर पे अभी तक नहीं दिख रहा है ड्राइवर, ये हमारा ब्रिज रेक्टिफायर है, ठीक है। तो ड्राइवर भी मिलेगा, ओके। इधर पे ये छोटा वाला एक ड्राइवर है, ड्राइवर का भी बहुत ख़राब हालात है। सो गॉड नोज ये बचा होगा कि नहीं ड्राइवर, ओके। Because MOSFET की वजह से ख़राब ज़्यादा होता है, बट मॉसफेट ख़राब नहीं है, फिर भी इसमें इलेक्ट्रोलाइट गिर गया और ऐसे ही चलता रहा मदरबोर्ड, ओके। तो ये बहुत ही बुरा असर पड़ेगा इस पर और कुछ भी नहीं, ठीक है। इसका लाइफ ख़त्म होने का बहुत चांसेस है, ठीक है। चलो अभी क्लीन कर लेते हैं। ये वर्क थोड़ा सा क्या बोलते हैं, थोड़ा सा प्रिसाइसली करना है, ठीक है। ये जो मैं ये ग्लू को कटिंग कर रहा हूँ, because मैं देख देख के कर रहा हूँ किधर पे हम लोग कर सकते हैं, नहीं तो अगर कोई रॉन्ग जगह पे आप कटिंग कर दोगे, ठीक है, तो आपका पार्ट्स टूट जाएगा इधर से और फिर आपको और भी ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। तो मैं देख देख के इधर पे ट्वीज़र से इसे कटिंग कर रहा हूँ, ठीक है। जो इधर पे वाइट ग्लू लगा है, because इसके वजह से ना आप काम नहीं कर सकते हो, कुछ दिखाई नहीं देगा आपको किधर पे आप काम कर रहे हो, क्या है सर्किट कैसा है। तो आपको काम शुरू करने से पहले इसे आपको देखना है। तो ड्राइवर का हालत एकदम भी अच्छा नहीं है, ठीक है। ड्राइवर एकदम बैड कंडीशन पे है, ये हमारे लिए बहुत ही बुरा बात है, ठीक है।
Because अगर ड्राइवर आपका ख़त्म हो गया ये सब ये का क्या बोलते हैं चार्जर वगैरह का, ठीक है, तो ये मिलना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, ठीक है। ये ड्राइवर वगैरह मिलता नहीं है, और अगर मिलता भी है तो आपका कॉस्टिंग तो बहुत जाने वाला है, ठीक है। इससे अच्छा है आप एक चार्जर ख़रीद लो और कोई चार्जर को आप रिप्लेस कर लो उसका केबल के साथ, ठीक है, ऐसा कर सकते हो। कोई भी ज़्यादा करंट होगा तो अच्छा है, बहुत लोग सोचते हैं ज़्यादा करंट हो जाएगा तो क्या होगा, ज़्यादातर आपको 3 एम्पियर से भी ज़्यादा मिलेगा, 65 वाट का चार्जर मिलेगा, ठीक है। तो एम्पियर ज़्यादा होने से क्या होता है, आपका लैपटॉप जितना उसको चाहिए वही लेगा, ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं लेगा। सो आपका जो चार्जर है वो लो टेम्परेचर पे रन करेगा, सभी पार्ट्स के ऊपर कम क्या बोलते हैं प्रेशर पड़ेगा, तो वो लॉन्ग टाइम चलता है, ठीक है। तो देख सकते हो कितना सारा इधर से वाइट चीज़ें निकली। ये की कंपनी लगाता है because हाथ वगैरह से गिरने पे इसका जो कंपोनेंट्स है वो अगर डिसलोकेट ना ही होना चाहिए, इसलिए लगाते हैं कंपनी, ठीक है। बट रिपेयरिंग के टाइम पे हमें हटाना है और इसे लगाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलो मैं जस्ट होप कर रहा हूँ मेरा ड्राइवर बच जाए, ठीक है। ड्राइवर को देख के मुझे अच्छा नहीं लग रहा, फीलिंग्स अच्छा नहीं आ रहा है, मुझे लगता है ड्राइवर इसका ख़राब हो ही गया है, ठीक है। इलेक्ट्रोलाइटिक गया है ड्राइवर में, देख सकते हो इसका हालत क्या हुआ है, ब्लैक होके, ठीक है। तो पिन में पूरा रस्टिंग हो गया, ठीक है, क्या कर सकते हैं। ओके, इधर पे एक कैपेसिटर था, ठीक है, इधर पे ये प्लस और माइनस पे एक कैपेसिटर था, ठीक है, सिरामिक कैपेसिटर, ये नया ट्रेंड है, ठीक है, सभी जगह सिरामिक कैपेसिटर लगा दो। ये टिकता नहीं है, कंपनी वाले क्यों लगाते हैं मालूम नहीं, बट ये टिकता नहीं है, एकदम भी टिकता नहीं है सिरामिक कैपेसिटर। तो लो वोल्टेज लाइन पे ही हम लोग देखते हैं लैपटॉप का 19 वोल्ट सेक्शन में ही कितना कैपेसिटर डैमेज की वजह से आपका बोर्ड बंद होता है। तो अब समझो तो 325 वोल्ट जो रेक्टिफाई होके इधर पे मिल रहा है वो इस कैपेसिटर से कनेक्ट कर दिया है। तो ये आपका प्लस एंड माइनस है, 1 सेकेंड, ये प्लस है, ये माइनस है, तो ये ट्रैक ऐसे घूम के कनेक्टेड है इस कैपेसिटर से। इसका मतलब पूरा 325 वोल्ट जो रेक्टिफाई होके मिला वो पूरा चला गया कैपेसिटर पे। वो ही मोस्ट प्रोबेबली मेन रीजन रहा है इतना बड़ा ब्लास्ट करने का, ठीक है। और जो ट्रैक वगैरह ख़राब हुआ है ना, वो हुआ है आपका जो फिल्टर कैपेसिटर है उसका इलेक्ट्रोलाइटिक लीक करने के वजह से। और फिल्टर के क्यों फिल्टर कैपेसिटर आप समझो, इधर पे ये कैपेसिटर भी क्यों ख़राब हुआ, because ये कैपेसिटर पे पूरा रेक्टिफिकेशन का लोड पूरा इस कैपेसिटर पे आ गया, ओके, और कैपेसिटर के ऊपर इलेक्ट्रोलाइटिक मटेरियल पूरा स्पिल कर गया, इसके लिए कैपेसिटर डैमेज है, ठीक है। नॉर्मली कैपेसिटर कभी भी डैमेज ऐसे नहीं हो सकता है, ठीक है। नॉर्मल फेल्योर भी हो सकता है, बट इस केस में नॉर्मल फेल्योर नहीं है 100%, because इतना अगर वाटर इधर पे रहेगा, ठीक है, वो कंडक्टिव होता है जो इलेक्ट्रोलाइटिक है, ज़्यादा तो नहीं कंडक्टिव है, बट ऐसा high voltage के एरिया में वो बहुत ही डेंजरस है। मैं आपको दिखाऊंगा इस बोर्ड का पूरा स्ट्रक्चर अच्छे से, आप रुक जाओ, मैं थोड़ा सा इसे पहले प्रिपरेशन करता हूँ, ठीक है, एकदम क्लीन करते हैं, उसके बाद आपको ज़रूर मैं पूरा चीज़ को दिखा दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, बट ऐसे तो काम नहीं होगा, ठीक है। जैसा कंडीशन है ऐसे अगर आपको दिखाऊंगा भी तो आपको समझ में नहीं आने वाला है, तो मैं चाहता हूँ अच्छे से आपको दिखाऊं, तो रुक जाओ। आप जानते हो मैं जो काम करता हूँ लाइव करता हूँ, कोई भी एडिटिंग नहीं करता हूँ, काटिंग वगैरह, सो इसलिए टाइम भी लगता है और वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग भी होता है, ठीक है। बट <laughs> मैंने देखा है मेरा जो व्यूअर लोग है वो बहुत अप्रिशिएट करते हैं इस चीज़ को, वो लोग चाहते हैं मैं ऐसे ही वीडियो बनाऊं अनकट, वो लोग देखना चाहते हैं कैसे एग्जैक्टली रिपेयरिंग परफॉर्म किया जाता है, कोई कटिंग नहीं, ठीक है। तो मेरा डिस्क बहुत ही गंदा हो गया, ठीक है, तो हम थोड़ा सा डिस्क इधर को क्लीन कर लेंगे, because अगर इसमें कोई भी रजिस्टर वगैरह हम लोग रखेंगे तो ये गुम सकता है, ठीक है, इसलिए थोड़ा सा क्लीन रखना ज़रूरी है। बहुत लोग बहुत ही गंदगी में काम करते हैं, उसका एक डिसएडवांटेज वही है, ठीक है। जो कोई भी कंपोनेंट अगर आपका गुम जाएगा इसमें आपका और नहीं मिलेगा। अच्छा चलो, अभी आपको मैं पूरा दिखाता हूँ विथ मैग्नीफाइंग ग्लास, ठीक है, आप अच्छे से देखो। तो इधर पे देख सकते हो ये फ्यूज़ है, ठीक है। तो एक लाइन इधर से है, एक लाइन इस लाइन को इस तरह से फॉलो करो, इधर पे आया वो लाइन, इधर से इधर आया, ठीक है, सॉरी इधर से आया, इससे ये एक जंपर वायर है, इधर से इधर आया, ठीक है, देख लो इधर पे जंपर वायर है, ठीक है, ये देख सकते हो ना, इसके अंदर में बहुत गया है। 1 सेकेंड, मैं थोड़ा क्लीन कर लेता हूँ, ठीक है, क्लीन और भी करना पड़ेगा। तो ये देख सकते हो एक जंपर वायर है, ठीक है, एक बिग तो अभी ट्रेस करो, अभी देखो मेरा लाइन को, इधर से इधर गया, इधर के बाद ऐसे एक जाके इधर पे एक फिल्टर है, ठीक है। इधर से लाइन, सॉरी ये तो लाइन नहीं है, इधर से इधर आया तो इधर पे आया, ठीक है लाइन। तो ये लाइन फ्यूज़ में होके इस जंपर वायर से इधर, इधर पे इस पॉइंट पे रुका, ठीक है। और ये पॉइंट से मोस्ट प्रोबेबली इधर की तरफ गया है, जा इधर की तरफ गया, नहीं नहीं नहीं, इधर की तरफ तो जाने के कोई फ़ायदा नहीं है। तो क्या हो सकता है, इधर से इधर तक ऐसे घूम के इधर से इधर चला गया, ठीक है। और नेगेटिव कैसे कनेक्ट हो रहा है, ये पॉजिटिव वायर चला गया, हम लोग बीपिंग से भी कंफर्म करेंगे। और ये ट्रैक पूरा कट गया है, ठीक है। इधर से ट्रैक मोस्ट प्रोबेबली था और नहीं था, हमें देखना है। तो बट हमारा ये जो लाइन है इसे भी कनेक्ट करना है, कैसे करेंगे कनेक्ट, इसे भी तो कनेक्ट करना है ना। चलो पहले ना मैं बीपिंग पे टेस्ट करता हूँ, ठीक है। ये कैसे कनेक्टेड है, इसका जो हमारा लाइन है वो कैसे कनेक्टेड है उसे, because circuit के ऊपर से देखने पे मालूम नहीं पड़ रहा है। तो फ्यूज़ गारंटी उड़ गया, ठीक है। तो फ्यूज़ गया, ये लाइन है, ये फ्यूज़, ठीक है, ओके। ये मेरा, मैंने समझ रहा था ये मेरा ग्राउंड वायर है, नहीं है, यही नेगेटिव है। तो ये लाइन नेगेटिव है, नेगेटिव इधर से इधर आएगा, ऐसे घूम के ये बर्न हो गया, ऐसे इधर पे चला जाएगा, ठीक है। तो हमारा जो कॉयल है वो ऐसे कनेक्टेड है, ठीक है, देख सकते हो ऐसे। तो हम लोग क्रॉस में चेक करेंगे इंटरलेयरली वो कनेक्ट शॉर्ट वगैरह हुआ कि नहीं, ठीक है। चलो वो हुआ नहीं है। मैं थोड़ा सा इस रजिस्टर जगह को क्लीन करना चाहता हूँ, बहुत इधर पे इलेक्ट्रोलाइट आने की वजह से बहुत ही ख़राब कंडीशन हो गया, इसलिए अगर आपका हिसिंग नॉइज़ आ रहा है, कुछ भी नॉइज़ आ रहा है कैम आपका चार्जर से, तो आप कोई भी एक्सपर्ट से उसे चेक करा लो, ठीक है, नहीं तो एंड ऑफ होगा ऐसा ही, ठीक है। छोटा चीज़ बहुत बड़ी बन जाएगा, ठीक है। छोटा चीज़ है, कैपेसिटर ख़राब होना कोई ज़्यादा बड़ा बात नहीं है, होता है। ये हाई रेटिंग का एक डायोड है, ये ख़राब होगा तो भी मेरे लिए दिक्कत है, because ये राइट now मेरे पास अवेलेबल नहीं है। तो गॉड से मैं प्रे करता हूँ ये नहीं ख़राब हो। तो अभी लाइन को ट्रेसिंग करते हैं, ठीक है। एक ये हमारा पॉजिटिव है, ये इधर से इधर आया फ्यूज़ की मदद से, अभी कंटिन्यूटी नहीं है because fuse damage है। इधर से इधर आया जंपर वायर की मदद से, जंपर वायर से इधर के आया, ये इधर पे ट्रांसमिट हुआ, ये लाइन इधर से इधर से कनेक्ट, इधर से कनेक्ट होके, इधर से कनेक्ट होके इधर से होके इधर पे आ गया, ठीक है, ओके। एक सो मैंने जो बोल रहा था ये कनेक्टेड नहीं है, ब्लास्ट किया है ऐसा नहीं है, इधर पे कॉयल है, तो कॉयल क्या करेगा, करंट को इधर की तरफ दे देगा। और नेगेटिव को आपको दिखाता हूँ, नेगेटिव का लाइन ये है, देख सकते हो white wire, because black wire पीछे जा रहा है वो नहीं है। इधर पे श्रिंक लगा है, हीट श्रिंक, उसे देख के मुझे लगा वही ब्लैक है, नहीं है, वो वाइट वायर है। तो इधर से हमारा न्यूट्रल है, न्यूट्रल पहले इस इंडक्टर पे आया, फिल्टर होके आगे चला गया, इधर से इधर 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 फिर इधर, ओके। तो डायोड का हमारा ब्रिज रेक्टिफायर का बोथ साइड पे आ गया। अभी ब्रिज ये कैपेसिटर ओपन है, ठीक है, अभी ये ब्लास्ट होने के वजह से ओपन हो गया। हम लोग देखेंगे हमारा चार डायोड, हमारा ब्रिज रेक्टिफायर में कितना डायोड होता है अब बताओ, चार डायोड होता है, ठीक है। कैसे कॉन्फ़िगर किया जाता है आपको मालूम है ना, ऐसे, ठीक है। मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ, इधर पे देखो ऐसे कनेक्ट किया जाता है। एक डायोड दिख सकते हो आप, गुड, ये एक डायोड मैं सिंपल वे में दिखा रहा हूँ, इसे अंडरस्टैंड करोगे तो बहुत इजी हो जाएगा। एसी इस पॉइंट पे दिया जाता है, ठीक है, एसी, और इस पॉइंट से आपका डीसी निकलता है, ठीक है। तो चार डायोड होता है ब्रिज रेक्टिफायर में। ये एक सिंप्लीफाइड डायग्राम है, ठीक है, जो ऐसे क्या बोलते हैं बर्फी के तरह दिखने वाला जो सर्किट है वो समझने में थोड़ा डिफिकल्ट होता है। आप इसे स्टडी करना, ये भी वही है, इसे यूज़ करना भी इजी है, अंडरस्टैंड करना भी इजी है, ठीक है, आप देख लेना। चलो अभी हम देखेंगे ये शॉर्ट है कि नहीं। अगर शॉर्ट नहीं है तो हमें वो चार डायोड को फाइंड आउट करना है। कोई भी डायोड एग्जैक्टली इसके अंदर में एक डायोड भी शॉर्ट हो सकता है और दो डायोड भी शॉर्ट होता है और पूरा ब्रिज ही शॉर्ट हो सकता है, ठीक है। तो हम लोग फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक है। देखो इस तरह कोई नहीं आ रहा है, इसका मतलब इस तरह हमारा एक डायोड है, तो डायोड मिल गया 573, सॉरी 537, परफेक्ट। इस तरफ कुछ नहीं मिल रहा है, सो इस तरफ उल्टा करेंगे तो मिल जाएगा 541, ओके है। अभी क्या करेंगे, देखेंगे इस तरह से इस तरह नहीं है। अच्छा ये मिला था, ये मिला था ना मुझे, हाँ। तो अभी देखेंगे इस तरफ ये दो डायोड है, ठीक है, ये दो डायोड इंटरनली कनेक्टेड है, तो और भी डायोड है हमारा, ठीक है। हम लोग थोड़ा सा मैं सीधा कर लेता हूँ, इस तरह कुछ नहीं है, इस तरह कुछ नहीं है, इस तरह यस, ये और एक डायोड है 339, ठीक है। आप देखेंगे चारों का वैल्यू डिफरेंट होगा, ठीक है, और ये ऐसे कनेक्टेड होगा, ओके 341। तो एक कैसे मिला, एक मिला ऐसे नहीं, ऐसे एक डायोड 35, 535, समझ लास्ट रीडिंग अलग होगा, तो इससे आप मालूम पड़ेगा एक एक डायोड वो है। तो मिला 35 का, एक रिवर्स में मिलेगा इधर पे 39 का, अभी ऐसे एक मिलेगा, ऐसे नहीं सॉरी निगेटिव इधर पे ऐसे एक मिलेगा 38 का, और ऐसे एक मिलेगा 40 का। तो सभी 39, ये भी 39, 40। तो देखा सभी डायोड आपका ओके है। तो इसका मतलब आप समझो आपका इधर पे जो कैपेसिटर, सॉरी ये जो मॉसफेट है ये खराब नहीं है, ठीक है, गुड। आपका ब्रिज भी खराब नहीं है, तो ये खराब हुआ क्यों, ब्लास्ट हुआ क्यों इतना बड़ा, इसका ना रीजन तो आपको पता चलना चाहिए। आप रिपेयर बहुत आपका क्या है, नॉलेज से बनता है, ठीक है। तो रिपेयर आप छोड़ो, आप पहले समझो ये फॉल्ट आया क्यों, किसके वजह से इतना बड़ा इधर पे एक ब्लास्टिंग क्रिएट हुआ, इस कैपेसिटर के वजह से मैं बोल रहा हूं क्यों, आप समझो। देखो अगर आप देखोगे तो ये आपका बिग कैपेसिटर है, उसका एक टांग ये है अंदर की तरफ और एक टांग है, कौन सा टांग, ये और ये आपका कैपेसिटर का टांग ये है, ठीक है। अगर आप चेक करोगे, ठीक है, ओके, ये पूरा बर्न होके निकल गया ट्रैक से, हो सकता है, ठीक है। एक सेकंड मैं कंफर्म करूंगा ज़रूर, एक साइड से मैं तो कंफर्म कर सकता हूँ ये इधर पे जा रहा है प्लस वाला, बट माइनस वाला हमारा नहीं जा रहा है, तो हो सकता है इसके अंदर से ट्रैक ऐसे कनेक्टेड हुआ था। तो हम लोग क्या करेंगे, ये इसे हटाएंगे। और कैपेसिटर आप देख सकते हो पूरा टूट गया है एक साइड से, तो कैपेसिटर अच्छा कैपेसिटर होगा तो कैसे भी ऐसे नहीं होगा। तो हम देख सकते हैं इसका लाइन इसके साथ कनेक्टेड है, ठीक है। तो माइनस कैसे कनेक्ट हो रहा है, माइनस इधर से ही कनेक्ट होगा, तो इसके अंदर जा रहा है, तो इधर पे ब्लास्टिंग हुआ है, ठीक है, इधर पे ब्लास्टिंग हुआ है तो ट्रैक कट गया, तो इसके अंदर से माइनस निकलेगा मुझे जो लगता है, ठीक है। चलो कंफर्म करते हैं। हम लोग बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स नॉलेज लगा रहे हैं इधर पे, ओके। अभी तक कुछ भी एडवांस नहीं किया गया है, तो चिंता का कोई बात नहीं। ओके चलो, डीसी मैं हॉट एयर एक्टिवेट कर चुका हूँ, थोड़ा एयर को रखते हैं, फ्लक्स यूज़ करते हैं, अच्छा वाला फ्लक्स यूज़ करना ज़रूरी है, ठीक है। बहुत कम ही लगता है, ठीक है। ये मेरा 15 दिन तो चल ही जाता है काम इससे, तो ओके है, ठीक है। 150 रुपये से ये आता है, 150 रुपये के करीब, तो 15 दिन इनफ है, ठीक है। तो हम लोग थोड़ा सा राउंडिंग करेंगे, एयर को राउंड करके यूज़ करेंगे, ठीक है, because track वगैरह अच्छा कंडीशन पे नहीं है, ओके। बिग ब्लास्ट हुआ है इधर पे, तो ट्रैक वगैरह थोड़ा मैं देख रहा हूँ, हाँ मेल्ट हो रहा है, हाँ मेल्ट हो गया इस साइड से भी, ओके, मेल्ट तो हुआ है, हाँ देखो मैंने जो बोला मिल गया ना, ये देखो। सो इसे साइड में रखो। अभी देखो, देखा मैंने कितना इजीली इसे फाइंड आउट किया। देखो ट्रैक इधर पे, ओके मैं थोड़ा सा क्लीन करता हूँ, ठीक है, उससे पहले आपको दिखा देता हूँ। देखो ये ट्रैक पीछे से कनेक्ट होना था, पीछे से, ठीक है, दिख रहा है ना आपको। लाइट जला लेता हूँ, देखो ये देखो, ये ट्रैक तो मैंने बताया इधर से कनेक्ट, ये ट्रैक इस पीछे से। अभी मैं थोड़ा सा क्लीन करूँगा, पूरा अच्छे से आपको दिखेगा, ठीक है। दिखा दिया क्यों, because clean करने के टाइम पे वो थोड़ा सा ट्रैक वगैरह उखड़ सकता है तो आपको दिखेगा नहीं, because track बहुत नाजुक हो चुका है इस पॉइंट पे। ओके, देख सकते हो कितना बड़ा ब्लास्ट हुआ है इस पॉइंट पे। मुझे लगता है ये इजीली रिपेयर होगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा इसे रिपेयर होने में, ठीक है, अगर आपका ड्राइवर ओके है तो। अभी देखो एकदम क्लियर। तो ये आपका दो पॉइंट है जिधर से इनपुट है, ये आपका प्लस और ये प्लस से साथ कनेक्टेड, और देखो ये पीछे से ऐसे कनेक्ट होना था, ठीक है, और ये ही आपका माइनस होके जाएगा इसमें। तो ये कैपेसिटर आपका मेन रीज़न है because आपका ये फटने का, ठीक है। तो इधर पर कैपेसिटर लगाने का रीज़न क्या है, ठीक है, आपके साथ डिस्कस करते हैं। सिरामिक कैपेसिटर हम लोग क्यों लगाते हैं, इसे आपको पहले समझना है। क्यों इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर्स हम लोग सिर्फ इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर नहीं लगा के सिरामिक कैपेसिटर, देखो पूरा पूरा वेल्ड हो चुका है इस लाइन से, है टूट के निकला है, वेल्ड हो चुका है, इतना शॉर्ट सर्किट हुआ है इधर पे। हम लोग ट्रैक कटिंग कर देंगे, ओके, इसे बिल्ड करना है हमें ट्रैक। सो क्यों सिरामिक कैपेसिटर लगाया जाता है, ठीक है, विदाउट सिर्फ हमारा इलेक्ट्रोलाइटिक। तो आउटपुट में भी जो देखोगे उधर पे भी देखो, ये कैपेसिटर पे एक सिरामिक कैपेसिटर। तो सिरामिक कैपेसिटर क्या करता है, जो हाई फ्रीक्वेंसी नॉइज है, तो आपको समझना है ये कोई गलत चीज़ नहीं है, कंपनी वाले लगाते तो है अच्छी चीज़ के लिए। देखो इधर पे भी हमारा एक कैपेसिटर है, ओके, ये भी एक कैपेसिटर है जो प्लस और माइनस के लाइन पे कनेक्टेड है, ठीक है। ये आपको दिख रहा है ना, माइनस के लाइन इधर से कनेक्ट होकर ब्रिज में जाएगा और ये प्लस का लाइन है। तो देखो प्लस और माइनस में एक कैपेसिटर लगा है, वो जो अलग और एक जो था वो ही हमारा जल के राख हो चुका है, ठीक है। इधर पे मिलेगा आपको ड्रेन टू सोर्स के बीच में मिलेगा ये कैपेसिटर, ये भी खराब होने से मेरा एक रिपेयर भी है, ये खराब है, उसकी वजह से हमारा मदरबोर्ड खराब हो गया आपका चार्जर। तो तो रीज़न क्या है, क्यों लगाते हैं? इसके वजह है जो हमारा नॉर्मल हाई फ्रीक्वेंसी नॉइज नहीं है, लो फ्रीक्वेंसी है। लो का मतलब इधर पे आप समझो, इधर पे रेक्टिफिकेशन के बाद आपका डीपीओ डीसी नहीं बनता है, ऐसा पाल्सेटिंग डीसी बनता है, ठीक है। उसे रेक्टिफाई करने पे वो स्ट्रेट लाइन होता है। तो रेक्टिफिकेशन अगर आपको एकदम क्लीन करना है तो आपको कैपेसिटर, एक तो बिग कैपेसिटर लगाना ही है जो हमारा है ये इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर, इसे भी हमें चेंज करना है, ये तो खराब हुआ ही है, ठीक है। सो इसे लगाना है। ये आपका मोस्ट ऑफ the जो फ्रीक्वेंसी है उसे क्लीन कर देगा। बट अगर आप डीएसओ से अच्छे से देखोगे तो भी आप देखोगे थोड़ा बहुत नॉइज आ रहा है। तो थोड़ा बहुत जो नॉइज है उसे हम ईएमएफ बोलते हैं। ईएमएफ का मतलब है जो हमारा इलेक्ट्रिकल जो लाइन है उसमें हमारा रेडियो फ्रीक्वेंसी मैच हो मिल जाता है, ओके। हमारा ये जो पावर लाइन है ना, जिसमें से हमारा पावर आता है, इसमें हम लोग जो टेलीफोन लाइन का जो लाइन होता है, जो वाईफाई का लाइन होता है, वो सब ना इसमें मिक्स हो जाता है, ठीक है। तो ईएमआई बोला जाता है उसे, ठीक है, ईएमआई। तो ये सब ईएमआई फिल्टर्स ही है प्राइमरी के लिए, ठीक है। तो वो ईएमआई को रिड्यूस करने के लिए, डीसी को और प्योर बनाने के लिए उधर पे सिरामिक कैपेसिटर का यूज़ किया जाता है। सिरामिक कैपेसिटर जितना हाई फ्रीक्वेंसी में बहुत ही वो अच्छा काम करता है, बट लो फ्रीक्वेंसी में उतना अच्छा काम नहीं करता है, ठीक है। लो फ्रीक्वेंसी अगर होगा, लो फ्रीक्वेंसी नॉइज, तो आप इजीली कोई भी छोटा कैपेसिटर से उसे हटा सकते हो, लो फ्रीक्वेंसी का नॉइज, ठीक है। बट अगर आपको हाई फ्रीक्वेंसी नॉइस को हटाना है आपका मदरबोर्ड से, तो आपको किसका हेल्प लेना पड़ेगा, आपका सिरामिक कैपेसिटर का, ठीक है। तो इसलिए कंपनी वाले सिरामिक कैपेसिटर लगाते हैं, ठीक है। I think आपको समझ में आ गया क्यों लगाया कंपनी ने। एक गलत चीज़ नहीं है, बहुत ही सही चीज़ है, बट यही आपका बोट को लेकर डूबता है, ठीक है। Because ceramic capacitor जो है वो high voltage को उतना अच्छे से हैंडल नहीं कर सकता है, ठीक है। उसका लाइफ एकदम ख़राब है सिरामिक कैपेसिटर का, ओके। तो देख सकते हो ये हमारा क्या है, वो सिरामिक है, ये इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर है, ठीक है। ये भी पूरा ख़त्म, ठीक है, ये पूरा ब्लास्ट हो गया। तो हम लोग इसे भी निकालेंगे, ट्रैक लगाएंगे, ट्रैक को बिल्डअप करेंगे। भगवान की कृपा से अगर इसका ड्राइवर बच गया तो हम लोग बच जाएंगे, ये केस बन जाएगा, ठीक है हमारा।
Because अभी जो केस है वो पूरा ड्राइवर के ऊपर डिपेंडेंट है। ये जो लिक्विड देख रहे हो शाइनिंग कर रहा है, यही इलेक्ट्रोलाइट है, ठीक है। अच्छा नहीं है, बहुत ख़राब चीज़ है इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है। इसका भी स्मेल भी बहुत बुरा है। मैं जब भी इधर पे हीटिंग कर रहा हूँ कुछ भी डायोड वगैरह निकलने के टाइम पे, ये बहुत बुरी एक स्मेल कर रहा है। ये मेरे लिए भी, सेहत के लिए भी अच्छा नहीं है, ठीक है। इसे स्मेल मत करो, अच्छा बात नहीं होता है इलेक्ट्रोलाइटिक। ये आपके स्किन वगैरह पे गिरना भी अच्छा नहीं है, एसिडिक होता है, नेचर इसका एसिडिक होता है, इसका मतलब इसमें एसिड रहता है, वो आपका स्किन के लिए हार्मफुल है, ठीक है। तो काम तो आपको करना है, बट आपका शरीर जो है उसे आपको ज़रूर ध्यान में रख के उसका लिमिट को आपको देख के ही काम करना है, ठीक है। ग्लव्स यूज़ करो, मास्क यूज़ करो, ठीक है। उससे आपका ये सब बहुत हद तक आप रिड्यूस कर सकते हो। चलो ओके, आपको एक चीज़ मैं दिखा देता हूँ इस लाइन पे। इधर पे एक छोटा सा आपको रजिस्टर मिलेगा, ओके। छोटा मतलब लो वैल्यू का, बट इसका पावर ज़्यादा है, 1-2 वाट का रजिस्टर होता है। कैपेसिटर नहीं, आपका जो इधर पे जो आपका ड्रेन है उस लाइन पे लगा होता है, ठीक है। वो ग्राउंड के साथ कनेक्टेड होने वाला एक लो वैल्यू का एक रजिस्टर होता है। अगर आपका कोई पावर लाइन में दिक्कत है, पावर लाइन का मतलब है आप पावर चार्जर ऑन कर रहे हो, देख रहे हो 19 वोल्ट है, पावर देने पे वो 19 वोल्ट ड्रॉप करता है, ठीक है। तो आपको ये रजिस्टर को चेंज करना है, ये रजिस्टर, ओके। तो देखो ये मैं देखूंगा ये ओके है कि नहीं, because ये भी ब्लास्टिंग के टाइम पे कट जाता है। देखो एकदम ज़ीरो वैल्यू का, ठीक है। तो आप 0.1, 0.2, 0.3 ऐसा होगा। तो ये क्या है, ये एक्चुअली शंट है, 0.8 है ये, ओके। तो शंट है, शंट का मतलब क्या है, ये करंट को सेंस करता है मॉसफेट में, ओके, कितना करंट मॉसफेट से जा रहा है आपका लोड की तरफ, ठीक है। और उसे कैलकुलेट करके वो आपका जो ड्राइवर आईसी है उसे इन्फॉर्म करता है कि भाई इतना पावर जा रहा है। और ड्राइवर आईसी जब देखता है वो लिमिट से एक्सीड कर रहा है, तब उसका पावर को रिड्यूस करता है, पावर को कटिंग करता है, because power से ज़्यादा हो रहा है इसका मतलब शॉर्ट है, ठीक है। तो समटाइम हमारा मदरबोर्ड में कुछ भी नहीं होता, फिर भी वो रजिस्टर ख़राब होने की वजह से आपका ऐसा प्रॉब्लम दिखा जाता है, ठीक है। तो आपको अगर ऐसा केस है आपके पास तो आप क्या करोगे, जस्ट उसका जो रजिस्टर है उसे आप थोड़ा रिप्लेस कर दो, ठीक है, 0.4 वैल्यू 0.3 वैल्यू से, ठीक है। तो इस लाइन को मैं ट्रैक को थोड़ा सा ओके करने की ट्राई कर रहा हूँ, ठीक है। ये हमारा प्लस है, ये हमारा माइनस है, ये तो पूरा गया।
ये सब ऐसे नहीं छोड़ना है, जो ट्रैक निकल गया उसे भी हमें रिपेयर करना है, because नहीं तो फिर से ब्लास्टिंग हो सकता है, ठीक है। Because blasting क्यों हुआ इसका आपको ध्यान रखना है। एसी है, करंट एसी है ना इधर पे, तो एसी क्या करता है, एसी एक्चुअली अगर डिस्टेंस आप नहीं रखोगे तो ये ना जंप कर जाता है पावर, एक लाइन से और एक लाइन में चला जाता है, इसकी वजह से ये सब प्रॉब्लम आता है। हम लोग करेंगे, इसे सॉल्व करेंगे, ठीक है, आप चिंता मत करो, इसे हम सॉल्व ज़रूर करेंगे। मैं इस लाइन को थोड़ा सा देख रहा हूँ, ओके हाँ ठीक ही है, कोई बात नहीं। ये प्लस माइनस के बीच में लगाया गया दो रजिस्टर है, एक्चुअली ये प्राइमरी जो कैपेसिटर्स है उसे डिस्चार्ज करेगा, नहीं तो करंट लग सकता है ना, इसलिए इस लाइन को बनाया गया है। कोई बात नहीं, बहुत अच्छा है, हो जाएगा ये बोर्ड मोस्ट प्रोबेबली आपका, ठीक है, रिपेयर। जस्ट ड्राइवर आपका बचना चाहिए, मैं जस्ट दुआ कर रहा हूँ ड्राइवर बच जाए मेरा और काम बन जाएगा, ठीक है। तो ये वैल्यू आपको देखना है 82 है, तो आप 82 भी लगा सकते हो, 82 से ज़्यादा भी लगा सकते हो, कम नहीं लगाना, ठीक है। कम लगाओगे तो फिर फ्रीक्वेंसी का दिक्कत आएगा। तो लाइन तो इसके अंदर से ओके है, तो अब क्या बोलो, देखो इधर से इधर पे मैं एक वायर से कनेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है, तो मुझे लगता है वही सही होगा, ठीक है। इसे थोड़ा सा मैं, ये ट्रैक अच्छा है, ठीक है, ये उखड़ने वाला नहीं है ट्रैक, तो चलो इसे थोड़ा सा मैं विकिंग कर लेता हूँ, ठीक है, विक कर देता हूँ इसे। ये ब्रिज <coughs> के अंदर में रह जाए। ब्लास्टिंग आया है, इसके मदद से हम लोग थोड़ा सा इस लाइन को सुधार लेते हैं। इस लाइन को मैं थोड़ा सा इंस्पेक्ट करना चाहता हूँ, लाइन कैसे आ रहा है। ओके, इस रजिस्टर से पावर घुस रहा है इसमें। इसके ऊपर आईसी के ऊपर लिखा गया है टी, टी कैपिटल में है, स्मॉल में ई, उसके बाद 3, ठीक है, TE3, और उसके ऊपर 05, उसके नीचे IA, ऐसा कुछ, ठीक है। तो दिखने वाला तो मोस्ट प्रोबेबली नहीं है, देखो ऐसे दिख रहा है आपको, दिखेगा तो देखो अभी तो क्लियर है, राइट।
ड्राइवर हमारा ख़राब है तो ये ड्राइवर को ही आपने रिप्लेस करना है, बट ड्राइवर ज़्यादातर नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। कंपनी वाले अगर ड्राइवर नॉर्मली दे देते तो ये सब बोर्ड कभी भी ख़राब नहीं होते, इजीली रिपेयरेबल है, because बाकी सभी कंपोनेंट आपको मिल जाएगा, मॉसफेट वगैरह तो कुछ भी नहीं है, ठीक है। मिलेगा नहीं जो वो है ड्राइवर। चलो हम लोग ये इसे लगा लेते हैं। वो कैपेसिटर को हम नहीं लगाएंगे, वो ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। तो कंपनी ने क्यों लगाया आप आस्क करोगे, राइट? कंपनी क्यों लगाया? फिल्टरेशन के लिए आप इतना अभी तक इतना ज्ञान दे दिए जो फिल्टरेशन वगैरह। आपको समझना है एक चीज़, हम लोग इंजीनियर हैं, ओके। मेरा तो इलेक्ट्रिकल का डिग्री है, मैं ये सब पढ़ा हूँ, ठीक है। आपको जब एक काम पे एक कंपनी आपको हायर करेगा ना, हायर के टाइम पे जब आपको वो कंपनी में ज्वाइन करना है, काम करना है, तो कंपनी जब एक प्रोडक्ट को मार्केट में छोड़ता है ना, उस प्रोडक्ट का जो स्टैंडर्ड्स है वो एकदम जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है उसके साथ मैच करना चाहिए, ओके। क्या है इसका मतलब? इसका मतलब है, आप समझो, आपका एवरी जो डिवाइस है ना आपके घर में पड़ा हुआ, सभी सर्टेन टेस्ट के बाद मार्केट में आया है, ठीक है। सर्टेन टेस्ट का क्या मतलब है? क्या सर्टेन टेस्ट? उसका मतलब है आपका जो भी, क्या बोलते हैं, जो भी आपका डिवाइसेस है उसका अंदर में रेडियो फ्रीक्वेंसी जनरेट होता है स्विचिंग की वजह से, ओके। स्विचिंग पावर सप्लाई है ये, राइट। तो आपको मिलेगा। तो ये जो शील्ड देख रहे हो, ये मेटल का एक शील्ड है, ओके। ये एक मेटल का शील्ड है। आप अगर इसे स्क्रैच करोगे, दिखाता हूँ मैं, देख रहे हो मेटल, ये मेटल का शील्ड है। क्यों लगाया गया है मालूम है? ये इसके ऊपर वाला पार्ट में लगेगा, नीचे में ये था ब्लास्टिंग के मार्क वाला, ऊपर वाला पार्ट में। ये रेडियो फ्रीक्वेंसी को बाहर नहीं जाने देता है। कोई कोई केस में आपको मिलेगा ये पूरा कवर्ड रहेगा अच्छे से एक मेटल केजिंग से। वो जो केजिंग होता है उसे फैराडेज केज बोला जाता है, ठीक है, फैराडेज केज। तो वो केजिंग क्या करता है, आपका जो ये जो स्विचिंग का नॉइज़ है ना, उसे बाहर नहीं जाने देता है, रोक के रखता है। तो अगर आप नहीं लगाओगे तो क्या होगा, आपका स्विचिंग का नॉइज़ बाहर जाएगा। तो इसके वजह से क्या होगा, आपका इंटरफेरेंस क्रिएट होगा, ओके। डायोड, मैं इधर पे एक चीज़ बता देता हूँ, आप जब भी डायोड ब्रिज रेक्टिफायर को देखोगे तो इनपुट पे आपका एसी का साइन मिलेगा वेव, और इस साइड पे आउटपुट पे प्लस माइनस मिलेगा। मैं देख सकता हूँ इस तरह प्लस है एक पिन पे, तो 100% ये ऐसे जाएगा, ठीक है।
सो ऐसे तो मैं जो बात कर रहा था उसे कंप्लीट करते हैं। तो अभी कंपनी जब ये इसे टेस्ट किया है, ठीक है, सर्टेन रेगुलेशन की वजह से, जी हाँ भाई इसे मार्केट में उतारना है, मार्केट में उतारना है तो क्या करना पड़ेगा, इसका टेस्ट होगा, ठीक है। जो ये क्या लायक है मार्केट में जाने का, सभी घर में रहेगा, तो इसे इसका टेस्ट होता है। टेस्ट में जब निकलता है हाँ भाई ये सभी पैरामीटर्स को पास कर रहा है, तभी ये मार्केट में निकलता है। पैरामीटर्स में क्या होता है, होता है सेफ्टीज़, क्या सेफ्टी इधर पे बनाया गया है। अगर कोई भी ये ब्लास्ट हुआ है तो पावर जो है वो बाहर कोई हाउस में चला गया, पूरा पावर लाइन को डिस्ट्रॉय कर दिया और इंटरफेरेंस कर दिया किसी के साथ, ऐसा तो नहीं है, ये सब चेकिंग होता है। तो उसमें फ्रीक्वेंसी है जो आपका ये फ्रीक्वेंसी है ना, मैं जो बता रहा था, जो EMI है उसे भी चेक किया जाता है। और अगर उसका EMI एक सर्टेन वैल्यू से आपका ज़्यादा निकलता है तो वो चार्जर बाहर मार्केट में नहीं जाता है, ठीक है, तो उसे रिजेक्ट किया जाता है। तो कंपनी देखता है उसे जे हमारा ये नॉइज़ लेवल है, हमें रिड्यूस करना है नॉइज़ को, तो हम कैसे कर सकते हैं, शील्डिंग लगाते हैं, कैपेसिटर लगाते हैं, ठीक है, और आपका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व करते हैं ऐसे, ठीक है। इसके वजह से उधर पे कैपेसिटर लगाया था। तो आप अगर वो एक कैपेसिटर नहीं लगाओगे तो आपका एक्चुअल में थोड़ा सा आपका लाइन में नॉइज़ रहेगा, बट एक्चुअल में कुछ नहीं होगा, ठीक है। ज़्यादा वो प्रैक्टिकल लाइफ में वो मैटर नहीं करेगा, थियोरिटिकल लाइफ में वो ज़रूर मैटर करेगा, बहुत मैटर करेगा। तो इंजीनियर को बहुत कुछ ध्यान में रख के ये सब प्रोडक्ट को डिज़ाइन करना पड़ता है, ठीक है। हम इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं इसलिए हम लोग जानते हैं, हम लोग डिज़ाइनिंग किए हैं सर्किट का, सो इसलिए मैं जानता हूँ, ठीक है। तो आप ट्रस्ट कर सकते हो मेरे बात को, यही मेरा बोलने का मतलब है। गुड। अभी थोड़ा सा मैं ड्राइवर का जो पैड्स है उसे थोड़ा सा मैं सोल्डर कर लिया। अभी ये जो मैं लगाया हूँ इसे भी थोड़ा सा देख लेंगे, शॉर्टिंग है कि नहीं देखेंगे, ठीक है, और कैपेसिटर लगाएंगे। तो चलो देखते हैं शॉर्टिंग का क्या सीन है। कोई शॉर्टिंग नहीं है ना पैड्स में, हाँ लो वैल्यू आएगा because बहुत हीट हो चुका है आपका जो क्या बोलते हैं बताओ, आपका जो ड्राइव ये है ब्रिज रेक्टिफायर, हीट तो होगा ही, इतना देर तक हम लोग इसे लगाया, ठीक है।
चलो बहुत अच्छा, बहुत खूब। अभी इधर पे एक कैपेसिटर लगाते हैं बिग वाला, ठीक है। तो रुक जाओ, मैं लेके आता हूँ। ओके, एक थोड़ा सा बुरी बात है, वो है मेरे पास जो स्क्रैप पड़ा है, ये वैल्यू बहुत अच्छा था, ठीक है। 400 120 μF था ये ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा है, प्रॉपर है, HP का प्रिंटर का पावर सप्लाई है। बट वो ये साइज़ जो है ना, इसके मुताबिक वो बहुत ही, देखो ये छोटा है, ठीक है, इसके मुताबिक देखो तो ये तो लगने वाला नहीं है। तो हमारे पास जो साइज़ का है वो थोड़ा सा लो है वैल्यू का, ठीक है। ये भी इससे साइज़ में तो बड़ा है बट थोड़ा सा लो है, 68 है, ठीक है। हम लोग देखो लगाने पे फ्रीक्वेंट जो इसका क्या बोलते हैं बताओ, इसका जो वो मैंने बताया था, ठीक है, नॉइज़ वो थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा, बट हमको ये रिपेयर करना है आज ही, ठीक है। राइट now मेरे पास अवेलेबल नहीं है, बट अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप ज़रूर वो वैल्यू को मैच करने की ट्राई करो, ठीक है। बट मेरे पास अवेलेबल नहीं है, लगाते तो अच्छा होता, ठीक है, बट क्या कर सकते हैं भाई, हम लोग सभी टाइम ट्राई तो करते हैं बहुत कुछ करने का, ओके, बट सभी टाइम ना वो पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है। ये देख सकते हो 68 μF का है, 400 वोल्ट, तो थोड़ा सा लो हो गया, ठीक है, बट ठीक है चलो, और क्या कर सकते हैं। हमें इस मदरबोर्ड को रिपेयर करना है, कस्टमर को देना है जल्दी जल्दी। तो अगर आपके पास है तो आप ज़रूर उसे प्रेफर करो, जो बड़ा है, जितना बड़ा होगा उतना ये अच्छा है, ठीक है। इसे आपको ध्यान रखना है, बट सभी टाइम हमारे पास तो नहीं होता। मैंने ढूंढा बहुत सारा, जो मेरा ख़रीदा हुआ था, जो मेरा साइज़ में नहीं मैच कर रहा है। ये बहुत एक छोटे साइज़ में 82 है, बहुत छोटा साइज़, because ये बहुत अच्छा ब्रांड का होगा, ठीक है। तो ये ब्रांड है, तो ये थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा है, ठीक है। ये ब्रांड उतना अच्छा नहीं है, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा है। बट अगर भी ज़्यादा ही बड़ा हो जाएगा तो आपको फिल्टर तो हो जाएगा, बट आपको कैबिनेट में फिट नहीं आएगा, तो आपको लगाने के क्या फ़ायदा हुआ बताओ। तो इसलिए मैं इसे चूज़ किया। ये क्लोज़ भी है, ठीक है। कितना क्लोज़ है तो 14 μF का डिफरेंस है इधर पे, 68 है, ठीक है। 2 देंगे तो 70 होगा, और ये 82 है, तो 14 का डिफरेंस हुआ ना, तो ठीक है चलो 14 μF कम ही लगाते हैं, और क्या कर सकते हैं। बट ये देखो फीट आ गया, ठीक है। इसमें थोड़ा सा इधर हुआ है, बट ठीक है चल जाएगा, ऐसा नहीं एकदम कैबिनेट क्लोज ही नहीं होगा। आपका ढक्कन भी तो बंद करना है ना इसका।
अभी क्या हुआ, इस लाइन पे थोड़ा सा नॉइज़ रहेगा, ठीक है। जितना फिल्टर्ड लाइन था कंपनी का उतना फिल्टर हमारा लाइन नहीं रहेगा, तो ठीक है। अब क्या कर सकते हैं, डेस्टिनी आपको जिधर पे लेके जाना चाहता है उधर तो आपको जाना ही है, ठीक है। Because आप जितने मर्जी ट्राई करो, भगवान की जो इच्छा है वो इच्छा तो आपका पूरा करके ही रहेगा भगवान, ठीक है। हम लोग बहुत सारे प्लानिंग करते हैं, ये करेंगे वो करेंगे लाइफ में और ये वो करेंगे कुछ भी, बट देखना जितना आप ट्राई करोगे लास्ट में ना भगवान का जो इच्छा है वही होगा, और वो हमेशा ही सही होता है, ठीक है, वो गलत नहीं होता। भगवान हमारे लिए कभी भी गलत नहीं चाहेगा, ठीक है। तो यार ये भगवान का ही इच्छा है, हम इधर पे इतना ज़्यादा कैपेसिटेंस नहीं लगा के लो वैल्यू का लगाए, क्यों भगवान का इच्छा है मालूम नहीं, आप मत आस्क करना मुझे <laughs> ठीक है। बट मुझे लगता है जो होता है अच्छे के लिए होता है, भगवान हमारे साथ है, ठीक है। चलो अभी माइनस को कनेक्ट करेंगे एक अच्छा वाला इंसुलेटेड वायर से, देख सकते हो ये अच्छा एक इंसुलेटेड वायर है। तो हमें इस पॉइंट से इस पॉइंट पे जंपर करना है, ठीक है। ऐसे जंपर करना है, एक भी ये टच नहीं होना चाहिए किसी से भी, ठीक है। तो मैं इधर से इसका मुंह रखूँगा, ठीक है, जिधर से ये टच करने का कोई चांस नहीं बनेगा, ठीक है। ये लग गया। अब अच्छे से इसे लेके आना है इस पॉइंट पे, ठीक है। तो ये ओके है ऐसे, ठीक है, ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम लोग कटिंग करते हैं, वायर इधर पे लगा देते हैं, ठीक है। वायर थोड़ा सा ज़्यादा रखेंगे, शॉर्ट हो जाएगा तो फिर से हमें वायर लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो कटिंग के टाइम पे थोड़ा सा हमारा वायर निकल गया, गुड, अच्छा है। ये एकदम छोटे से हमें लगाना है, ठीक है। वो कभी भी जाना नहीं चाहिए इधर उधर, नहीं तो वो फिर से कोई शॉर्टिंग क्रिएट कर सकता है। चलो ये माइनस पे हमने लगाया है तो ये घूम के इधर पे लग जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया ना भाई सर्किट क्या किया, जो ब्रिज रेक्टिफायर का नीचे से जो लाइन था वो मैंने नीचे से नहीं लेके फिर से एक अच्छा वाला इंसुलेटेड वायर से मैंने बाहर में लगा दिया, ठीक है।
Because वो लाइन पे अगर लगाओगे तो शॉर्टिंग का फिर से चांस बन जाएगा। देखो ये हो गया प्रॉपरली कनेक्टेड, अभी इधर से कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। बहुत अच्छा, हम लोग कैपेसिटर का प्लस माइनस देख लेंगे। बॉडी पे लिखा गया है प्लस, उस तरह प्लस है, गुड। ये कैपेसिटर इधर पे जो ब्लास्ट किया था उसे हम लोग नहीं लगा रहे हैं, उसे हम लोग छोड़ रहे हैं। और ये लाइन को माइनस को मैंने कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। तो प्लस माइनस एवरीथिंग ओके है। अभी हम लोग डायोड मोड में चेक करेंगे, ओके ओके। अभी फ्यूज़ भी बिल्ड करना है because ये फ्यूज़ तो गया, ठीक है। तो फ्यूज़ कैसे बिल्ड करना है, इनपुट का करंट कितना है उसे हमें देखना होगा, ठीक है। देखो इनपुट का full load current input 1.2 ampere है, 1.2 एम्प, ओके। इनपुट का फुल करंट यस 1.2 एम्प। तो अगर आप एक ऐसा वायर लोगे, ठीक है, ऐसा वायर, कॉपर का वायर, ठीक है। मेरे पास एक ऐसा वायर था ना, किधर गया वो, बहुत अच्छा था फ्यूज़ बनाने के लिए। अरे भाई किधर से शॉर्ट हो रहा है। एक वायर था मेरे पास, हाँ, उससे मैं फ्यूज़ बनाता था, बहुत अच्छा है वो, छोड़ो वो मिल नहीं रहा है, ठीक है, गुम गया वो। एनीवे, तो हम लोग क्या करेंगे, इसे थोड़ा सा हम लोग छील लेंगे, ओके, थोड़ा सा। तो इधर से जो कॉपर का स्ट्रिंग निकलेगा, ओके, ये स्ट्रिंग, तो ये स्ट्रिंग हमारा एक एक स्ट्रिंग हमारा 2 एम्पियर को कैरी कर सकता है, ठीक है, एक एक स्ट्रिंग। ये एक राफ कैलकुलेशन है। तो इनपुट में 1.2 है, तो हम लोग एक 2 एम्पियर का फ्यूज़ लगा सकते हैं इसमें, ठीक है। ये लगा भी होगा ऐसा ही 2-2.5 एम्पियर का फ्यूज़ हम लोग देख लेंगे, ठीक है, because fuse नहीं है और फ्यूज़ में इन्वेस्ट करने का कोई मतलब नहीं बनता है, ठीक है। अगर लोड आएगा तो ये वायर भी कटेगा, वो वायर भी कटेगा, ठीक है। तो फ्यूज़ में इसलिए मैं इन्वेस्ट नहीं करता हूँ <coughs> नहीं तो फ्यूज़ भी खरीद के रखता हूँ, अगर ये लगता मुझे जो इसमें इन्वेस्ट करना ओके है तो, बट नहीं है, मुझे नहीं लगता है इसका कोई पॉइंट है, ठीक है, तो इसलिए मैं नहीं रखता हूँ। एक जो ये जो मैंने आपको टेक्निक समझा दिया 2 एम्पियर का, इसे आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो आप कोई भी दिक्कत में नहीं फंसोगे। मैं बहुत सारा SMPS repair करता हूँ डेली बेसिस पे, सो इसमें बहुत अच्छा खासा नॉलेज है मुझे, तो आप चिंता मत करो, कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। बट अच्छे से सोल्डर कर दो, वाह पूरा हाथ लग के निकल गया। अच्छे से सोल्डर कर दो because इधर पे लो कनेक्शन, कोई कनेक्शन डिसकनेक्शन का इशू नहीं आना चाहिए, ठीक है। फ्लक्स दो, अच्छा वाला फ्लक्स यूज़ करो और कनेक्शन कर दो। चलो हो गया, फ्यूज़ भी कनेक्टेड। तो अगर आपका ड्राइवर इधर पे बचा होगा तो आपका ये मदरबोर्ड ऑन होना चाहिए, ठीक है, SMPS का मदरबोर्ड।
एकदम क्लीन काम है हमारा, ठीक है, कोई हम लोग गंदगी नहीं पसंद करते। तो कितना एम्पियर का फ्यूज़ था मैं देख लेता हूँ, 3.15 एम्पियर इधर पे लिखा हुआ है, ठीक है, आपको दिखेगा नहीं। 3.15 एम्पियर का फ्यूज़ लगाया था, ठीक है, तो ज़्यादा है, देखो दिखेगा, दिख नहीं रहा है, मुझे भी बहुत अच्छे से दिखा नहीं, मैं थोड़ा सा अच्छे से देखा तो मुझे दिख गया। इसके अंदर में एक कैपेसिटेंस है, सॉरी कैपेसिटेंस नहीं, एक डायोड है, वो देख लेते हैं। ओके है ना, हाँ ओके है। क्यों डायोड वैल्यू क्यों नहीं दिखा रहा है भाई? हाँ ओके है वो, तो ठीक है, हम लोग मोस्ट प्रोबेबली इसे पावर दे सकते हैं, ठीक है, ओके है मेरे तरफ से। तो इनपुट फिर से चेक करता हूँ, इनपुट में कोई शॉर्टिंग नहीं, ठीक है, आउटपुट में कोई शॉर्टिंग नहीं, परफेक्ट है। मॉसफेट हमारा कोई शॉर्टिंग नहीं, परफेक्ट है। तो जस्ट ड्राइवर अगर ओके है तो हम लोग प्लस लाइन से फॉलो करते हुए इधर तक आएंगे और इधर तक आएंगे, आ गया लाइन, और ये नेगेटिव लाइन है और न्यूट्रल लाइन है, इधर से इधर तक आ गया, और कोई भी कनेक्शन कुछ भी नहीं है, ठीक है। सो अगर इसका ड्राइवर ओके रहेगा तो ये बोर्ड 100% चलेगा, ठीक है, और कुछ भी इधर पे नहीं है, ठीक है, बहुत अच्छा। <clears throat> चलो अभी पावर देंगे, बट ऑफ कोर्स सीरीज में, ठीक है। इतना बड़ा ब्लास्ट हुआ है, इसमें कोई भी डायरेक्ट पावर देने का ज़रूरत नहीं है आपको, सीरीज़ में पावर दो, आप भी सेफ रहोगे। पावर सप्लाई भी अगर शॉर्ट वगैरह रहेगा तो आपका नुकसान नहीं होगा कुछ भी, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा इसे प्रिपरेशन कर लेता हूँ, इसका मैं जो पोर्ट यूज़ करता हूँ, ठीक है। सीरीज़ का जो कॉन्सेप्ट है ये मैंने पहले भी बताया है, सीरीज़ में क्यों हम लोग लगाते हैं, because अगर सीरीज़ का लाइन में कोई भी शॉर्टिंग होगा आपका ये लाइन पे, तो सीरीज़ का जो लाइट है वो ग्लो हो जाएगा, तो करंट क्या होगा, करंट उस लाइन से पास कर जाएगा, ठीक है। ऐसा नहीं होगा करंट जो फॉल्टी कंपोनेंट है उधर से पास करेगा, because उधर से पास करने पे होगा क्या, उधर से पास करने पे वो कंपोनेंट पूरा ब्लास्ट कर जाएगा, आप ढूंढ भी नहीं सकते हो क्या कंपोनेंट है, ठीक है। अच्छा, मॉसफेट दिख रहा है क्या, क्या था मॉसफेट? हाँ, मॉसफेट भी दिख रहा है 11A600D, इसका मतलब 11 एम्पियर 600 वोल्ट N channel का मॉसफेट, ठीक है। तो आप 11 एम्पियर 600 वोल्ट यूज़ कर सकते हो। वोल्ट थोड़ा कम है, 600 से ज़्यादा देना था, 800 देते तो अच्छा होता। चलो, ये हमारा जो लाइन है ये हमारा सीरीज़ का लाइन है, और मल्टीमीटर भी हम लोग प्रिपेयर करते हैं।
अगर वोल्टेज बनेगा तो आपको दिख जाएगा। थोड़ा सावधानी से काम करना है, ठीक है, चले और ना चले बट हमें कोई भी नुकसान नहीं आना चाहिए। तो देख सकते हो मैंने क्या किया। ओके, थोड़ा सा मैं ऊपर लेके आता हूँ। यस, अभी सब कुछ दिख रहा है। मैंने ऐसे टच करूँगा, ये कनेक्शन है, ये ऐसे कनेक्टेड है, इधर से हमारा पावर सप्लाई है, ठीक है। <coughs> तो मैं इसका लाइन को थोड़ा सा इस पोजीशन पे लेके आता हूँ, पावर ऑफ। तो चलो देखते हैं भगवान का नाम लेते हुए चलेगा कि नहीं। ओके, आप देख सकते हो DC 20 में सेटेड है वोल्टेज, ठीक है। और इधर पे मैं कनेक्शन करके रखा हूँ, ठीक है। पावर ऑन करते हैं, नहीं बना भाई वोल्टेज, नहीं बना, नहीं बना भाई वोल्टेज, ये पॉइंट नहीं बना, देखा तो आपका ड्राइवर चला गया इसका, ठीक है। और कुछ भी नहीं है ख़राब, इसका ड्राइवर चला गया। देखो अब 1000 वोल्ट पे मैं इस कैपेसिटर पे चेक करता हूँ, देखो पूरा वोल्टेज ओके है, ठीक है। और इस कैपेसिटर पे क्या है, ओके, इस कैपेसिटर पे कोई वोल्टेज नहीं है। क्यों नहीं है? इस कैपेसिटर पे एक वोल्टेज आना तो ज़रूरी होता है, because ये चार्जिंग वाला लाइन है। तो एक बार देखेंगे, लाइन ऐसे आ रहा है, इधर से गेट कंट्रोल होगा, ठीक है। ये पावर के लिए एक्चुअली ये जो हमारा कैपेसिटर है, छोटा एक कैपेसिटर लगा होता है, ये टाइनी कैपेसिटर, ये एक्चुअली हमारा पावर को फ़िल्टर करता है, ठीक है, पावर लाइन को, जो सॉरी पावर लाइन नहीं, मैं क्या बता रहा हूँ, ठीक है, वो एक्चुअली हमारा जो ये होता है ना, अच्छा मैंने इस पॉइंट से चेक किया एक्चुअली, तो ये पॉइंट था, मिलेगा नहीं because नहीं तो उधर पे मिल जाता। देखो अभी तक इतना वोल्टेज हाई लेके बैठ गया है, ठीक है, इधर पे कोई वोल्टेज नहीं है। ओके, डिस्चार्ज करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, ओके, because अभी कोई भी स्विचिंग नहीं हो रहा है ना, कोई पावर का यूटिलाइजेशन नहीं है, तो थोड़ा सा डिस्चार्ज करना इसे डिफ़िकल्ट होगा मुझे, मेरे तरफ से। ओके, डिस्चार्ज करेंगे और उसके बाद कैपेसिटर को देखेंगे एक बार, जो हमारा क्या बोलते हैं बताओ, एक बार जो हमारा ये आईसी है इसे एक बार हम लोग उठा के एक बार लगा के देखेंगे, ठीक है। तो एक रजिस्टर मैं इधर पे लगाऊंगा, ठीक है, ऐसे एक 100-200 ओम का, प्लस और माइनस के बीच में ये स्पार्क हुआ एक छोटा सा, because ये रजिस्टर पे वो पावर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। डिस्ट्रीब्यूट का मतलब सॉरी डिस्ट्रीब्यूट नहीं, क्या बोलते हो उसे, मैं ही भूल गया, एक सेकंड रुक जाओ। हाँ पूरा गया, डिसिपेट होना, ठीक है, डिसिपेट हो जाएगा। तो अभी जो मैं बात कर रहा था, इसे लाइन को थोड़ा सा मैं हटा देता हूँ। इधर पे एक छोटा टाइनी कैपेसिटर होता है, ठीक है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। तो हम लोग इसे ऑफ कोर्स देखेंगे इसका कंडीशन क्या है। बैटरी लो, ठीक है, 20%। तो ये इसका वैल्यू 6.8 है, ये तो एक गजब का बैड वैल्यू है, 6.8 तो ज़्यादा नहीं मिलता है भाई। ठीक है, 6.8 μF, तो 200 पे एक बार देखते हैं। वैल्यू तो ठीक है, 6.5 है। तो चलो इस लाइन को एक बार डिस्कनेक्ट करते हैं। ये बचना चाहिए था बट बैड लक है हमारा भी, कस्टमर का भी, ठीक है। हमारा टाइम वेस्ट हुआ और कस्टमर को अच्छा पावर सप्लाई ख़रीदना पड़ेगा। सो मैं एक बार क्या करूँगा, एक बार रिफ्लो करूँगा हमारा जो आईसी है, ठीक है, ड्राइवर आईसी, because इधर पे बहुत सारा इलेक्ट्रोलाइटिक ये गिरा था। एक बार रिफ्लो करूँगा और एक कैपेसिटर उधर पे लगा के भी देखूँगा। ओके, ये निकल गया, उसके साथ एक कैपेसिटर निकल गया बाजू से। ये अगर ये मॉसफेट नहीं सॉरी, ये ड्राइवर नहीं वर्क करेगा तो आपका ये बोर्ड रिपेयर नहीं होगा, ठीक है, सिंपल, कोई भी इसमें दो राय की बात नहीं है, ठीक है। सो ये नहीं बनेगा। चलो एक बार फिर से हम लोग ये कैपेसिटर को लगा ही देते हैं। ओके, एक बार रिफ्लो करके देखते हैं, उसके बाद लास्ट कैपेसिटर को एक बार रिप्लेस करेंगे, ठीक है, because और कुछ चारा तो हमारे पास नहीं रहा। मैंने बहुत ट्राई किया इसे रिपेयर करने का।
इसका भी वैल्यू मल्टीमीटर तो सही दिखा रहा है। अगर ये सर इसका ख़राब है तो भी प्रॉब्लम होगा, तो चेंज ज़रूर मैं करूँगा। अगर इससे रिफ्लो के बाद भी कुछ नहीं होगा तो चेंज तो करना ही है, ठीक है, इस कैपेसिटर को। चलो ड्राइवर आईसी फिर से लगा देते हैं जैसा डायरेक्शन में ये लगा था। पिन नंबर 1 को देखते हुए लगाना है। नहीं यार, कि एरिया बहुत छोटा हो गया एक्चुअली। ठीक है, लग गया, ये भी लग गया। आईसी थोड़ा सा फिर से एक बार बैठाना होगा, थोड़ा सा अच्छे से नहीं बैठा है थोड़ा। अरे यार भाई, आप लोगों को थोड़ा मैं ऊपर लेता हूँ, ठीक है, नहीं तो मैं काम नहीं कर सकता हूँ, डिस्टर्ब हो रहा है बहुत। थोड़ा आप ऊपर से देखो।
हाँ अभी प्रॉपरली बैठ गया। तो अभी ये एक बार चालू करके देखेंगे होता है कि नहीं, होता है तो अच्छा है, नहीं तो हम लोग लास्ट एक कैपेसिटर रिप्लेस करके देखेंगे। और कुछ भी इधर पे करने का हमारे पास कुछ भी नहीं है because इसका ड्राइवर ख़त्म है, ठीक है। सो ड्राइवर अगर मिलता तो मैं एक बार भी ट्राई करता और भी, ठीक है, ड्राइवर मिलता तो, ड्राइवर नहीं है तो और क्या इधर पे ट्राई करना, ठीक है, और ट्राई करने का कोई मतलब नहीं बनता है। एरिया पूरा एकदम 100% ओके है, कुछ भी ख़राब ही नहीं है इस एरिया पे, ठीक है। मैंने देखा थोड़ा सा ट्रैक वगैरह घिस के, ठीक है, एकदम प्रॉपरली एवरीथिंग कनेक्टेड है, कोई रजिस्टर वगैरह भी बर्न नहीं है, मैंने देखा वो भी, because sometime register burn होता है, वो भी नहीं है। तो बताओ क्यों नहीं चल रहा है। ओके, एक चीज़ हो सकता है, वो है हमारा आउटपुट का डायोड क्या है। आउटपुट का डायोड ये ओके है ना? हाँ ये भी ओके है, कोई दिक्कत नहीं है आउटपुट का डायोड में, ठीक है। आउटपुट भी क्लियर है, कोई शॉर्ट नहीं है, ठीक ही है। तो ना बनने का और कोई रीज़न नहीं है, सिर्फ एक ही रीज़न हो सकता है, वो है आपका ड्राइवर, ठीक है, और कोई रीज़न नहीं है भाई। तो ठीक है, चलो पावर को देख के एक बार देखते हैं कुछ इसका रिजल्ट चेंज होता है कि नहीं। मुझे तो नहीं लगता है होगा, ठीक है, मुझे नहीं लगता है होगा, जो सच बात है वो तो यही है। अगर हो जाएगा तो मेरा बहुत लक है और कुछ भी नहीं, ठीक है। चलो एवरीथिंग ओके है, चलना चाहिए। मैं एक बार इंस्पेक्शन कर लूँगा, ठीक है, अच्छे से, एकदम प्रॉपर है। नहीं भाई कुछ बना नहीं, ठीक है, कुछ बना नहीं, इसका ड्राइवर गया है, ठीक है, बट इस कैपेसिटर में वोल्टेज आ नहीं रहा है, ठीक है। ये कैपेसिटर आपका वो चालू होने के बाद बनता है, ऐसा नहीं है वो, because देखो फ्रीक्वेंसी चालू होगा ऑक्सिलरी से, ये डायोड से रेक्टिफाई होके पावर बनेगा, वो पावर से ये हमारा जो क्या बोलते हैं बताओ, ये जो हमारा आईसी ये स्टार्ट होगा। तो स्टार्टिंग के लिए इधर पे हमारा एक वोल्टेज आएगा, वो है ये, ओके, ये तो सॉरी ये तो एसी से आएगा, सो आफ्टर वो पावर ऑन के बाद बनेगा, ठीक है। तो एक सेकेंड मैं देख लेता हूँ, इधर से प्लस आया, ये गेट है, इसी से डायरेक्ट दिया गया है, कोई फिल्टरेशन नहीं दिया गया है स्टार्टिंग करंट के लिए। तो ये रजिस्टर ठीक है ना, 3903 3903 का दो रजिस्टर है इधर पे। अभी तो इसमें वोल्टेज है बहुत सारा। यस, चलो एक बार डिस्चार्ज करते हैं इसे। क्या रेजिस्टेंस का वैल्यू क्या है? 39 किलो का है क्या? 200 में भी नहीं आ रहा है। 2 मेगा पे भी नहीं आ रहा है। 1.4 मेगा, तो 39 1.4 मेगा। एक सेकेंड, मैं SMD का डाटा एक बार देख लेता हूँ, SMD register का, because इधर से स्टार्टिंग वोल्टेज बनेगा, इम्पोर्टेंट है, वो मिसिंग होने से भी प्रॉब्लम होगा। एक बार देखते हैं। हाँ, रजिस्टर कैलकुलेटर चाहिए मुझे, SMD वाला। अरे ये तो नॉर्मल वाला है, SMD वाला किधर पे है? 1 सेकेंड, SMD resistance मिल गया। 39 लिखा है, 3903 ऐसा कुछ, चार वैल्यू का है राइट। 3903। अगर मैं किलो, ये तो 390 किलो दिखा रहा है, 3903 3903 दिखा रहा है। ये देखो आप, ठीक है, ये DG की पे मैं चेक कर रहा हूँ, ये रजिस्टर का वैल्यू है 3903। आप देख सकते हो इधर पे हुआ है, ये 390 किलो दिखा रहा है। तो 390 किलो 1.4 मेगा कैसे हो गया? हाँ 39 ही है ये, ठीक है, आप देख सकते हो कि मालूम नहीं, बट 39 ही है। चलो एक बार देखते हैं, इसे निकाल के एक बार टेस्ट करते हैं। ऐसा नहीं ना जो आपका रजिस्टर इनपुट का रजिस्टर ख़राब है तो भी प्रॉब्लम है, तो भी नहीं बनेगा आपका काम, because starting voltage नहीं बनेगा तो कैसे चलेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, इसे शिफ्ट करेंगे रजिस्टर को।
इधर पे मुझे क्या एक होल दिख रहा है, थोड़ा सा ना सेकेंड वाला रजिस्टर दिखने में कैसा डिस्टर्बिंग लग रहा है, ठीक है। चलो एक बार देखते हैं। 390 है तो मेगा में आ जाएगा 2 मेगा। टेम्परेचर है सो रीडिंग तो गलत आएगा, तो थोड़ा सा इधर पे थिनर यूज़ करते हैं, एसीटोन कूल डाउन करने के लिए। ये देखो 390, अरे भाई ये भी 390 नहीं, प्रॉपर है भाई, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। स्टार्टिंग रेजिस्टेंस भी आपका ओके ही चला गया। सो इसमें कुछ ड्राइवर का ही इशू है, ठीक है, because everything okay लग रहा है, कुछ ख़राब ही नहीं है, फिर भी बोर्ड में आपका PWM generate नहीं हो रहा है। और तो कुछ पॉसिबिलिटी नहीं है भाई। ट्रांसफार्मर ओके है, ओके है, ओके है, ट्रांसफार्मर भी ओके है, ट्रांसफार्मर में भी कोई दिक्कत नहीं है। स्विचिंग ना होने का और कोई रीज़न नहीं रहता है, ठीक है, और कोई भी रीज़न नहीं रहता है।
ये कैपेसिटर पे 19 आ रहा है, क्यों? कैपेसिटर कैसे कनेक्टेड है? लाइन इसमें गया है, ये तो गेट है हमारा। 19 क्यों आ रहा है? इधर से कैपेसिटर घूम के इधर से इधर से इस पॉइंट पे आया है ये। ओके, आप देख सकते हो ये जो कैपेसिटर मैं बात कर रहा था इधर पे 19 आ रहा है। VCC line जो है, मुझे लगता है ये हमारा ड्राइवर ही क्रिएट कर रहा है। ओके, आप ड्राइवर हटा दोगे तो आपका 19 गायब हो जाएगा। एक्चुअली चिप ख़राब है, इसका ही इंडिकेशन है, ठीक है। देखो चिप को मैंने हटा देता हूँ, ठीक है। देखो गायब हो गया, वापस आ गया पावर, ठीक है। सो ये चिप ख़राब है एक्चुअली, ये पावर पूरा VCC to ground में ये चिप ख़राब है, तो ये बोर्ड नहीं बनेगा भाई, ठीक है। ये एक not success video रहा, बट अगर ये ड्राइवर आपको मिल जाता है तो रिप्लेस कर दो, आपका बोर्ड रेडी हो जाएगा, ठीक है। इसमें और कुछ भी नहीं करने का है। तो thank you for watching guys. अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करो, बट ये फेलियर है, ठीक है, ये वीडियो बना नहीं, सॉरी, आपका टाइम वेस्ट कर दिया, मेरा भी टाइम वेस्ट हो गया, क्या कर सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते, राइट। चलो और कोई नया वीडियो में मिलते हैं आपके साथ, ठीक है, बाय बाय। भाई मैं वीडियो फिर से चला रहा हूँ, मैं जस्ट एक चीज़ सोचा, जो ये इसका पिन डायग्राम हम लोग जान कैसे है, 2-3 पिन। ओके देखो ये पिन नंबर 1 इधर से चालू होता है। पिन नंबर 1 हम लोग देख रहे हैं ग्राउंड पे जा रहा है, because ये छोटा कैपेसिटर का ग्राउंड है पिन नंबर 1। 2 नहीं जानते, 3 नहीं जानते, 4 नहीं जानते, 5 हमारा VCC है, 5, ठीक है, ये 5 ये इस तरफ से जा रहा है तो ये 5 VCC है। 6 नंबर से ये पिन से इधर तक आया और इसे गेट के साथ कनेक्टेड है, तो 6 हमारा गेट है। तो हम लोग क्या जाने, 1 नंबर पिन हमारा ground, 6 number pin gate, 5 number pin VCC। 2-3 दिन पहले मैंने ये हमारा पावर सप्लाई को रिपेयर किया था, इसमें OB का IC था, OB2263MP। तो ये दिखने में इतना ही था, मुझे मालूम, मैंने देख के एक बार लगा ये छोटा टाइनी IC ही मैंने लगाया था। और जब मैंने इसका डेटा शीट पुल आउट किया इंटरनेट से, देखा एक चीज़ मुझे दिखाई दिया, देखो इसका भी 1 नंबर पिन गेट है, सॉरी ग्राउंड है, 6 नंबर गेट है, 5 नंबर VDD है, 4 सेंस, ये फीडबैक और एक R1 और फीडबैक। तो ये 3 पिनों के बारे में हमें मालूम नहीं, बट VDD, gate और ग्राउंड ये तुम 3 100% मैच कर रहा है इसके साथ, ठीक है। मैं दिखा देता हूँ, देख लो। तो मैं तो एक IC लगा के ज़रूर देखूंगा। देखो मैं दिखा देता हूँ, ये कैपेसिटर का माइनस है जिधर पे हम लोग चेक किए थे तो 19 आ रहा था, अभी देखो कुछ नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इधर से अगर ये पॉइंट पे चेक करोगे, देखो ग्राउंड है, तो 1 नंबर ग्राउंड हमारा डेटा शीट के आपको इधर पे मैं डेटा शीट का वो पिन डायग्राम दिखा दूंगा, ठीक है। तो 1 नंबर ग्राउंड मिल गया हमें। उसके बाद 5 नंबर जो है वो तो हम देख सकते हैं VDD है, ठीक है। ये किधर किधर पे जा रहा है उसे थोड़ा सा ट्रैकिंग करते हैं, ओके, because ये कोई फिल्ट्रेशन तो हो रहा होगा इसके साथ, ओके, ये इसके साथ ही कनेक्टेड है, ओके। ये कैपेसिटर जो है वो उसके साथ कनेक्टेड है, तो वही है ना। थोड़ा सा चलो कैपेसिटर को एक बार रिमूव करते हैं, इस लाइन को थोड़ा सा ट्रेसिंग करते हैं, ओके। तो हो सकता है हाँ वही पे कनेक्टेड है, ठीक है। ड्राइवर ख़राब होगा तो होगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। सो ये कैपेसिटर पे कनेक्टेड है, और जो 6 नंबर है इसका मतलब 1 2 3, तो 2 एंड 3 हमें नहीं मालूम। फोर्थ और 2 एंड 3 को अगर देखोगे ना, 2 एंड 3 को भी अगर देखोगे तो 2 एंड 3 में क्या है, एक है 2 में फीडबैक, R 3 में है R1। तो ये लाइन ना, ये कैपेसिटर ये रजिस्टर पे जा रहा है, ये फीडबैक का लाइन हो सकता है परफेक्टली। ये 5 नंबर A1 ground, 2 3 छोड़ो 4 छोड़ो, 4 NC है क्या ना, 4 सेंस है, तो ये कोई सेंस से कनेक्टेड होगा होना चाहिए। तो हम लोग देखेंगे ये उस जो रजिस्टर है उससे कनेक्टेड है क्या, चलो देखते हैं सेंस है। तो इधर से किधर पे जा रहा है वो रजिस्टर, ये लाइन पे है, वो रजिस्टर नहीं, वो रजिस्टर इस लाइन पे ही है ना, ये हाँ ये ही है। तो इधर पे तो नहीं आ रहा है, तो देखते हैं किधर पे जा रहा है इस लाइन, ठीक है। चलो ओके, ये इस लाइन पे आया, डायोड पे आया, डायोड से इधर पे आ गया, ठीक है। तो ये एक हमारा एक रजिस्टर से इसे देखा जा रहा है। ओके, ये भी है एग्जैक्टली भाई, देखो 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 इधर पे कैसे लाइन आया समझो, इधर से इधर आया, ओके देखो इधर से इधर आया, ठीक है। इस रजिस्टर से ये पैड, ये बोथ साइड से कनेक्टेड है, तो ये लाइन इधर से ये रजिस्टर के पार हुआ, ये लाइन ऐसे ऐसे ट्रेवल करता हुआ सेम पॉइंट पे कनेक्ट हो रहा है जो मैंने दिखाया इधर पे एक दिखाया ना, ये रजिस्टर, ये रजिस्टर दिखाया ना, ये रजिस्टर का पेड़ पे आ रहा है, तो यही सेंस है। तो मोस्ट प्रॉब्ली 100% नहीं तो 99.9% हम बोल सकते हैं ये ओबी का इसे लग सकता है इधर पे, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा निकल लेता हूँ, ये तो गजब का हो गया आज, ठीक है। मैंने तो पूरा केस ख़त्म ही सोचा था, ठीक है, बट ये फिर से मेरा होप आया मेरे पास। चलो देखते हैं, अगर ये बन जाता है तो बहुत अच्छा होगा, इतना टाइम हमने इन्वेस्ट किया, ठीक है। ओबी का आईसी मेरे पास है, मैं 2-3 खरीद के लेके आया था, एक लगाया उधर पे हमारा क्या बोलते हैं OSS team का जो पावर सप्लाई है उसे मैंने रिपेयर किया, ठीक है। वो ब्लास्ट कर गया था, तो वो इधर पे ही होगा ओबी का आईसी। मैं थोड़ा सा ढूंढ रहा हूँ, ठीक है, एक सेकेंड। मैं फिर वीडियो कटिंग नहीं करना चाहता, फ़ोन में भी बैटरी नहीं है, 3% बैटरी है। तो देखो ये मेरा आईसी, ठीक है, ये आईसी का बात कर रहा हूँ, देखो SMD का 2263, ठीक है। चलो जल्दी जल्दी लगाते हैं। हाँ एकदम सही साइज़ लग रहा है, ये एकदम सही साइज़ लग रहा है, ये चल जाएगा तो बहुत अच्छा है। 3% फ़ोन में बैटरी, पिन देख लेता हूँ, हाँ पिन देख लिया। चलो जल्दी जल्दी बैठाते हैं भाई, टिक जा। एक पावर बैंक से कनेक्ट कर देता हूँ, हाँ नहीं तो बंद हो जाएगा। एक सेकेंड, चार्जिंग चालू कर दिया मैंने, ठीक है, पावर बैंक लगा दिया फ़ोन के पीछे। चलो अभी लगाते हैं आईसी। हो सकता है आईसी लगाने पे हमारा पावर सप्लाई शॉर्ट हो जाए और हो सकता है हमारा चल जाए, ठीक है। चलने का चांस 50% है, because 3 पिनों का हम लोग कंफर्मेशन ले चुके हैं, बट बाकी 3 पिनों का कोई कंफर्मेशन हमारे पास नहीं है, ठीक है। तो कुछ नहीं कर सकते, हमारे पास कोई भी चीज़ अवेलेबल नहीं है। तो मैंने देखा ओबी का आईसी लगाया, ठीक है, एक और भी भरा हुआ है, 3 पीस लेके आया था, एक ड्राइवर मैंने उधर पे लगा दिया, ठीक है। अब वो वीडियो देखोगे उधर पे मैंने ये दिखा हुआ भी है, ठीक है। तो ठीक है, एक बार देख लेते हैं।
मिडिल वाला पिन थोड़ा सा मैं शोल्डर पे टच कर देता हूँ। चलो, मैंने बंद करने के बाद ही सोचा भाई ये नहीं है ना सेम आईसी, because वो भी दिखने में ऐसा ही था। ये तीन पिनों को भी थोड़ा सा टचिंग कर देते हैं। हाँ, मुझे थोड़ा सा इसका भी अच्छा नहीं लग रहा है। एक सेकेंड, एक बार इधर से भी कनेक्ट कर देते हैं। अगर कुछ भी डिस्कनेक्शन रह जाएगा तो इससे हमारा कंफर्म है लग जाएगा। परफेक्ट परफेक्ट, अभी एकदम 100% है। तो चलो गॉड, अब मुझे सेव कर लो, इतना टाइम मैंने इन्वेस्ट किया इसमें, बनवा दो। जिसका मदरबोर्ड है उनको भी हेल्प हो जाएगा, मेरा भी थोड़ा सा हेल्प हो जाएगा, आपको भी एक अच्छा केस स्टडी मिल जाएगा, राइट। जो ये सब काम पसंद करते हैं, सभी तो नहीं करते हैं श्योर, ठीक है। ये देख सकते हो मैंने आईसी लगा दिया, ठीक है, ओबी का 6322। ओके, दिखाना चाहता हूँ मैं, ये देखो अभी दिख रहा है, ठीक है। चलो भगवान का नाम लेते हुए चालू करते हैं, ब्लास्ट करेगा ये और चालू हो जाएगा, ठीक है। ये दोनों से एक होगा ये अभी, ठीक है। तो पावर वगैरह खुला हुआ है, ठीक है। ये लास्ट हमारा ट्राई है और कुछ भी हम लोग नहीं करेंगे इसमें, ठीक है। तो पावर ऑफ इसे लगाते हैं और सीरीज को सीरीज में ही पावर देंगे ऑफ कोर्स। चल जा भाई चल जा, बहुत अच्छा होगा चलेगा तो, ठीक है। एवरीथिंग ओके, आप देख सकते हो, मल्टीमीटर भी देख सकते हो, सब कुछ आपके अंदर में ही है, आप अच्छे से देख सकते हो, ठीक है। मैं पावर ऑन करता हूँ, चल भाई ये ऑन किया, फिर भी ये भाई वोल्टेज बन गया। मैं अभी बोलना चाहता था फिर भी नहीं बना भाई, वोल्टेज बन गया भाई। आज मेरा लक बहुत अच्छा है, बहुत, ऐसा कभी नहीं हुआ है, ठीक है। और देखो ये जो रजिस्ट मैं कैपेसिटर पे चेक कर रहा था, देखो 16 वोल्ट है वर्किंग वोल्टेज इसका, ठीक है। और आपका ये आपका 19.25, परफेक्ट, ओके, 100% परफेक्ट।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, ये एक नाइस केस स्टडी बना, ठीक है, बहुत अच्छा लगा मुझे। So thank you for watching guys. आप लास्ट में जस्ट बंद करके ही सोचा, ओके, एक मिनट भी रुका नहीं, बंद करके ही सोचा भाई ये वो ही नहीं है ना, सेम नहीं है ना, बट वो सेम है। 2263 लिखा क्या गया था, T3, उसके बाद TE3, TE3 इसके ऊपर लिखा गया है, बट ये क्या है, वो OB का ही IC है। 2263 SMD वाला जो है वो है MP, और मैंने जो पहले निकाला था वो है AP, AP है नॉर्मल ऐसा। तब खरीद के रखो, ऐसा अगर मिल जाएगा तो 3 पिन आपको देखना है, 1 नंबर पे ग्राउंड, 6 नंबर पे गेट और आपका 5 नंबर पे VDD। तो मिल गया। देखो VDD में मैं दिखा देता हूँ VDD किधर पे आता है, ठीक है। आप अगर देखोगे, मैं ऑन कर रहा हूँ, ठीक है, ये देखो आपका वोल्टेज बन गया। 1 सेकेंड, किधर गया भाई वोल्टेज मेरा, ये ठीक है, वोल्टेज बन गया। अभी पिन नंबर ये पे, तो माइनस इधर से मैं ले लेता हूँ, माइनस 1 सेकेंड, ग्राउंड, ये थोड़ा वोल्टेज मैं बढ़ा देता हूँ 200, इधर पे माइनस और इस लाइन पे ये देखो 16 आ रहा है, यही VDD है, ठीक है, यही मिसिंग था। तो thank you guys for watching, ठीक है। अगर आपके पास भी ऐसा केस आए तो आप ज़रूर ऐसे इसे डायग्नोस करो, ऐसे सॉल्व करो, ठीक है। अभी क्या करूँगा मैं, ठीक है, मैंने बताया था ऐसे तो नहीं छोड़ूंगा, जो भी कॉपर पैड दिख रहा है उसके ऊपर मैं यूज़ करूँगा UV mask. Okay, आपको दिखा देता हूँ कौन सा चीज़ है वो, ये UV mask. ये UV mask मैं सभी चीज़ के ऊपर यूज़ करूँगा। उसके बाद पावर बैंक से मैं ये चलाऊँगा। ये है हमारा UV lamp. ये UV lamp बहुत प्राइजी है, ये अभी तो मिलता है 550 में, बट मैंने जब ख़रीदा था ये 700 का मिलता था, बहुत दिन पहले ख़रीदा था, ठीक है। बहुत पावरफुल UV light रहता है। हम लोग क्या करेंगे, इधर पे आपको दिखा देता हूँ, ऐसे ऐसे इधर से हल्का सा पुश करेंगे तो ये ग्रीन मटेरियल निकल रहा है, ठीक है। हम लोग अच्छा पहले डिस्चार्ज कर लेते हैं, ठीक है, because shorting आ जाएगा तो कुछ ख़राब हो सकता है, डिस्चार्ज कर लेते हैं। तो हमारा आज गुड लक था, ठीक है, इसलिए हम लोग इसे रिपेयर कर सकते, नहीं तो रिपेयर नहीं कर सकते थे भाई। ओके, तो ऐसे हल्का सा लगा दो, ठीक है, और अच्छे से इसे स्प्रेड करो ट्वीज़र वगैरह से, ठीक है। कोई भी ग्रीन जो हमारा ट्रैक कॉपर का है वो निकल के रह नहीं जाए, ठीक है, उधर से प्रॉब्लम आ जाएगा कुछ बाद में तो दिक्कत है। ये कुछ भी नहीं है, ठीक है, ये UV mask है जो हमारा मास्किंग कर जाता है, ठीक है, इसका जो पैड है उस सभी को मास्किंग प्रोवाइड करता है, तो कोई भी इधर से और शॉर्ट सर्किट आने का चांसेस नहीं रहता है, ठीक है।
मैंने तो सोचा फिर भी बना नहीं, बट बन गया, ठीक है। थोड़ा सा वो एक डिले लेके ऑन होता है, ठीक है। पावर देंगे तो फिर ऑन हो जाएगा, ऐसा नहीं है, थोड़ा सा डिले लेगा उसके बाद ऑन होगा, ठीक है। स्विचिंग करना चालू करेगा, वो बहुत सारा पैरामीटर्स को चेक वगैरह कर लेता है, उसके बाद पावर को स्विचिंग पे डालता है, ठीक है। वो इसका इंटरनल लॉजिक है, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो OB का IC आप खरीद के रखो, OB6322, ठीक है। सॉरी उल्टा बता दिया, 2263 PM, okay, MP, सभी उल्टा बता रहा हूँ, MP का IC, ठीक है। MP SMD वाला है। अब दुकान में जाके बोलोगे SMD मिल जाएगा, बहुत ही इजीली अवेलेबल है ये IC, ठीक है। कोई ऐसा नहीं है ये आपको नहीं मिलेगा और कुछ, ठीक है। इजीली अवेलेबल IC है, मार्केट में ढेर सारा पड़ा हुआ है, आप लेके आ जाओ और आपके पास थोड़ा सा स्टॉक करके रखो। देख सकते हो मैंने ग्रीन स्टफ से पूरा इसे कवर कर दिया। अभी क्या करूँगा, 10 मिनट के लिए इस पावर बैंक से ही, जिस पावर बैंक से मेरा फ़ोन चार्ज हो रहा है, ठीक है, ये फ़ोन पे अभी पावर बैंक से पावर दे के रखा हूँ, 3% बैटरी था, तो ये ऑन हो गया, ठीक है। तो ऐसे इसे रख दूंगा 10 मिनट। 10 मिनट के बाद एक हॉट एयर से हल्का सा इसके ऊपर वार्म अप कर दूंगा, तो ये पूरा सिक्योर हो जाएगा, हटेगा नहीं, और इसे फिटिंग करके कस्टमर को दे दूंगा। तो thank you for watching guys. अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करो, और वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग रहा मेरे लिए, तो बहुत इंटरेस्टिंग लगा, तो आप ज़रूर इस वीडियो को पूरा देखो। अगर अच्छा लगता है कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। ये सब चीज़ कोई नहीं बताएगा आपको, जैसे मैंने इधर पर पूरा डायग्नोसिंग किया है, ठीक है। Bye bye.